Hello dear student, how are you? I hope that you all very good and safe. Today we are going to discuss class plus two exercise six point one sum number seventeen. Plus two class की हमारी एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट वन चल रही थी। फर्स्ट सिक्सटीन सम हमने कंप्लीट कर लिए थे। आगे देखते हैं हमारा सेवनटीन सम, हमारा एलिमेंट का मैथ है वो चल रहा था। तो चलिए देखते हैं कि सेवनटीन सम के अंदर क्या गिवन है हमारे पास। Find the value of k, k की वैल्यू हमने फाइंड करनी है in each of the following so that the given function is continuous at indicate point. हमें जो फंक्शन है वो इस पॉइंट पर कंटिन्यूस दिया हुआ है और हमने k की वैल्यू को फाइंड करना है। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखो हमें x की वैल्यू पाई बाय टू पर हम ये वैल्यू नहीं ले सकते और पाई पाई बाय टू पर वैल्यू हमारे पास थ्री गिवन है। ठीक है, ये वैल्यू हमारे पास पाई बाय टू पर गिवन है। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ से देखेंगे, लिमिट लेकर चलेंगे तो limit x tends to pi by two f x, f x मैं यहाँ पे सीधा लिख रहा हूँ कोस के कोस एक्स अपॉन में पाई माइनस टू एक्स। ठीक है, is equal to limit. अब यहाँ से देखो h tends to अगर जीरो पुट करते हैं तो ये को ये वैल्यू हम x है उसको हम पुट कर देते हैं pi by two minus h put कर देते हैं, थीटा पुट कर दो, कुछ भी पुट कर सकते हैं। ठीक है, तो limit h tends to zero k cos pi by two minus में h और अपॉन में क्या आ जाएगा पाई माइनस टू और इंटू में क्या है पाई बाई टू माइनस में h। ठीक है, हमने क्या किया यहाँ पे लिख देते हैं putting x is equal to pi by two minus में h so that x tends to pi by two और h tends to zero, ये हमने यहाँ पे किया है। ठीक है, अब यहाँ से देखो कंडीशन क्या आ गई कि limit h tends to zero cos pi by two minus h जो होता है वो किसके इक्वल होता है साइन एच के, और अपॉन में क्या है यहाँ से इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे टू से टू कैंसिल हो जाएगा, माइनस में क्या बचेगा टू पाई और माइनस माइनस प्लस का टू एच। ठीक है, और माइनस का टू पाई और पाई, ये माइनस का पाई बचेगा, ठीक है। तो पाई माइनस में पाई वो तो कैंसिल हो जाएगी, जब पाई में से इस पाई को माइनस करेंगे तो नीचे वैल्यू बचेगी टू और एच, ठीक है। अब यहाँ से देखें के बाय टू तो हम बाहर निकाल लेंगे और लिमिट जो है वो h tends to zero sine h upon में एच, इसकी वैल्यू हमारे पास क्या होती है आपको पता है, वन होती है। तो ये वैल्यू क्या आ गई, के बाय टू आ गई, ठीक है। इसकी वैल्यू वन होती है तो इसकी वैल्यू हमारे पास के बाय टू आ चुकी है, ठीक है। Now f pi by two पर हमें वैल्यू कितनी है, थ्री, ये गिवन है, ठीक है। तो now F x जो है वो हमें कंटिन्यूस दिया हुआ है, तो f x will be continuous at x is equal to pi by two. Pi by two पे फंक्शन हमें कंटिन्यूस दिया हुआ है, ठीक है। तो अब हम लिखेंगे if limit x tends to pi by two f x is equal to f pi by two, इसका मतलब इसकी वैल्यू इक्वल होगी। तो यहाँ से क्या कंडीशन आ गई, के बाई टू और is equal to, इसकी वैल्यू के बाई टू निकाली हमने, ठीक है। और ये वैल्यू कितनी आई है, थ्री आई है, क्योंकि एफ पाई बाई टू जो है वो हमारे पास थ्री गिवन है और limit x tends to pi by two f x k by two है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो, के हमारा कितना आ गया, सिक्स आ गया, ठीक है। के की वैल्यू को हमने फाइंड करना था और के की वैल्यू हमारे पास कितनी आ चुकी है, सिक्स आ चुकी है। नेक्स्ट है हमारे पास f x is equal to two x square plus k if x is greater than equal to zero है। ग्रेटर देन पर ये वैल्यू लेनी है और जीरो पर भी ये वैल्यू लेनी है, लेस देन जीरो पर हमें सिर्फ ये वैल्यू लेनी पड़ेगी। ये तो सम हमने पीछे कर रखे हैं, ठीक उसी प्रोसेस से होने हैं। तो सबसे पहले लेफ्ट हैंड लिमिट लेकर चलेंगे जीरो पे, फंक्शन कंटिन्यूस है हमारे पास, तो limit x tends to zero negative इसके ऊपर, यानी जीरो नेगेटिव का मतलब होता है कि x की value zero minus h put करनी है हमने, minus two minus two zero minus h का स्क्वायर प्लस के, यहाँ पे लेस देन जीरो है तो हम इसके अंदर पुट करेंगे, ठीक है। जीरो माइनस एच का स्क्वायर प्लस के, तो ये इसको सोल्व करेंगे तो माइनस एच का स्क्वायर वो प्लस का बन जाएगा, इसको multiply minus two h square plus k, h tends to zero limit put करेंगे तो वैल्यू क्या आ गई, के आ चुकी है। फिर right hand limit, right hand limit x tends to zero plus f x, function हमारा क्या है, two x square plus k, जीरो प्लस एच का स्क्वायर प्लस के लिमिट अंदर मल्टीप्लाई कर दी, limit h tends to zero, limit h tends to zero two h square plus k, limit put कर दी एच टेंस टू ज़ीरो, तो वैल्यू हमारे पास के आ चुकी है। ठीक है, अब यहाँ पे ये हमने लेफ्ट और राइट लिमिट भी निकाल दी। अब हम निकालेंगे कांस्टेंट यानी ज़ीरो, तो एफ जीरो हमें किसके अंदर पुट करना पड़ेगा, टू एक्स स्क्वायर। हमारे पास वैल्यू देखो क्या है, ये रही two x square plus k, क्योंकि इक्वल टू जीरो पर हमारे पास ये वैल्यू गिवन है, तो इसके अंदर पुट करेंगे टू इंटू जीरो प्लस के, तो ये वैल्यू भी क्या आ जाएगी हमारे पास, के ही आ जाएगी। ठीक है, तो एफ जीरो पर वैल्यू के आई है। फंक्शन हमें कंटिन्यूस दिया हुआ है एट जीरो पर, तो left hand limit, right hand limit और एफ जीरो तीनों पर वैल्यू के ही आई है, तो के की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, के ही। मतलब कोई भी रियल वैल्यू आए के की तो फंक्शन एफ एक्स क्या है, कंटिन्यूस है। यदि जीरो पर कोई भी रियल वैल्यू आ सकती है एफ यहाँ पे के की। ठीक है, तो रियल वैल्यू कोई भी आ सकती है के की, जो हमारा फंक्शन है। ठीक है, नेक्स्ट थर्ड पार्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास थर्ड पार्ट है, हमें फंक्शन दिया हुआ है ये if minus one less than equal to x और एक्स लेस देन जीरो, ये वैल्यू है। Zero is less than equal to x और less than equal to one, zero पर हमने इसको बताना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम एट जीरो पर देखेंगे, at x is equal to zero पर, जीरो पर क्या लेंगे, लेफ्ट हैंड लिमिट ले लेंगे। लेफ्ट हैंड लिमिट में क्या लिखते हैं, limit x tends to zero negative f x, limit x tends to zero negative f x हमारा क्या है, वन प्लस के एक्स इसका root minus one minus k x इसका रूट और अपॉन में क्या है एक्स, क्योंकि जीरो नेगेटिव का मतलब होता है लेस देन जीरो, और लेस देन जीरो पर हमारे पास ये वैल्यू गिवन है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे limit h tends to zero, इसको कन्वर्ट कर देंगे वन प्लस, यहाँ पे जीरो प्लस एच पुट करेंगे, जीरो माइनस एच पुट करेंगे क्योंकि लेफ्ट हैंड लिमिट है। ठीक है, तो यहाँ पे के ब्रैकेट में zero minus h minus one minus k bracket में जीरो माइनस एच, इसके ऊपर भी रूट है, इसके ऊपर भी रूट है और अपॉन में क्या है जीरो माइनस एच। ठीक है, ये यहाँ ब्रैकेट में लिख देना आप, हमने पुट किसको किया है यहाँ लिख ही देते हैं, चलो put x is equal to zero minus h, सभी में लिखना पड़ेगा आपको। ठीक है, अब यहाँ से देखो, अब ये तो नीचे अगर हम एच टेंस टू जीरो पढ़ेंगे तो यहाँ zero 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 one minus one zero zero by zero form बनेगी, तो इसका मतलब अब हमें इसको पहले सही तरीके से लिखना पड़ेगा, यानी ऊपर वैल्यू जो है वन माइनस ये बनेगी के एच इसका रूट और वन प्लस के एच इसका रूट और अपॉन में माइनस का एच, ठीक है, रेशनलाइजेशन कर देंगे। वन माइनस का के एच इसका root plus one plus k h इसका रूट, मतलब यहाँ पे हमने क्या लगा दिया, ये माइनस है ऊपर नीचे प्लस लगा देंगे, तो वन माइनस के एच इसका root plus one plus k h इसका रूट, ठीक है। अब हम इसको ऊपर के ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे, ऊपर के ऊपर जब मल्टीप्लाई करेंगे तो लिमिट एच टेंस टू इस वैल्यू को इसके साथ मल्टीप्लाई करनी है, ए का स्क्वायर और माइनस में बी का स्क्वायर, तो ये वैल्यू क्या बनेगी, one minus k h one plus k h, ठीक है। और नीचे वैल्यू हमारे पास क्या बनेगी, माइनस बाहर कॉमन निकाल लेते हैं, h one minus k h का root plus one plus k h का रूट, ये ब्रैकेट में है क्योंकि एच इनके साथ लगा हुआ है। ऊपर देखो क्या वैल्यू कैंसिल हो रही है, one minus one zero, minus का के एच है, ठीक है, और ये भी माइनस का है, तो कितने हो जाएंगे, minus limit h tends to zero, तो ये वैल्यू क्या बनेगी, माइनस के टू के एच, और नीचे वैल्यू क्या बनेगी, एच ब्रैकेट में वन माइनस के एच इसका रूट प्लस में वन प्लस के एच इसका रूट। क्लियर है पॉइंट। एच से एच कैंसिल हो गया और माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो limit h tends to zero, ऊपर वैल्यू क्या बचेगी, टू के अपॉन में वन माइनस के एच इसका root plus one plus k h इसका रूट, और ये वैल्यू हमारे पास आएगी क्योंकि ये एच जो है वो इसके साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, ये वैल्यू हमारे पास बच जाएगी। अब limit h tends to h zero put करेंगे, zero zero one plus one two, तो ये क्या बनेगा, टू के अपॉन में टू बनेगा, ठीक है, क्योंकि वन का रूट वन, वन का root one, one plus one two, तो वैल्यू इसकी क्या आ चुकी है, के आ चुकी है, ठीक है। ये हमने निकाली है लेफ्ट हैंड लिमिट। देखो लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए हमें फंक्शन ये लेना पड़ेगा, ठीक है, राइट के लिए हम ये फंक्शन ले लेंगे, ठीक है। तो राइट के लिए ये फंक्शन लेकर चलेंगे, अब हम क्या करेंगे, राइट हैंड लिमिट ले लेंगे। तो राइट हैंड लिमिट के अंदर हमारे पास limit x tends to zero plus value आएगी two x plus one upon में एक्स माइनस टू, ये वैल्यू है, ठीक है। Limit h tends to zero, two zero plus h put करेंगे टू एच प्लस वन बन जाएगा, जीरो प्लस एच पुट करेंगे एच माइनस टू बन जाएगा। यहाँ लिख देते हैं putting x is equal to zero plus में एच, ये वैल्यू हमने पुट की है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, इसको अब सोल्व करेंगे तो वैल्यू क्या आएगी। देखो एच टेंस टू जीरो देखो डिफाइन है, तो इसका मतलब ये वैल्यू क्या आएगी, माइनस की one by two. Also f zero पर वैल्यू इसी के अंदर पुट करनी पड़ेगी क्योंकि जीरो पर यही फंक्शन है, जीरो माइनस टू तो जीरो, तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी वन बाई टू माइनस की, ठीक है। तो फंक्शन हमें क्या दिया हुआ है, फंक्शन हमारे पास कंटिन्यूज है, तो now f x will be continuous at x is equal to zero if left hand limit, right hand limit और is equal to में एफ जीरो, ये तीनों अगर इक्वल है तो फंक्शन कंटिन्यूस दिया ही हुआ है। तो यहाँ पे k की वैल्यू जो है वो माइनस के कितनी आ जाएगी, वन बाई टू। यही हमने फाइंड करना था कि k की जो वैल्यू है वो हमारे पास कितनी आ चुकी है, माइनस के वन अपॉन में टू आ चुकी है, ठीक है। नेक्स्ट सम देखते हैं आगे। नेक्स्ट सम है हमारे पास test the continuity of the function f x is equal to mod x upon में x, x is not equal to zero, one, x is equal to zero. अब यहाँ पे जो जो चीज़ें पहले गिवन होती है ना, सबसे पहले वो लिख लिया करो। जीरो पर वैल्यू हमारे पास कितनी है, जीरो पर वैल्यू वन है, यानी एफ जीरो पर वैल्यू हमारे पास कितनी है, वन, ये चीज़ गिवन है, ठीक है। तो सबसे पहले इस फंक्शन को सही करेंगे, ठीक है ना। फंक्शन हमारे पास एफ एक्स जो है वो एक बार तो इसको माइनस में लिखेंगे, यानी मोड एक्स बाई एक्स, ठीक है। तो इसको पहले लिख देंगे माइनस एक्स अपॉन में एक्स, ये वैल्यू माइनस के वन आ गई। ये कब आई है, जब x की वैल्यू लेस देन जीरो होगी। एक x by x आएगी, कितनी आएगी, वन, यदि x की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होएगी वन, और वन पे वैल्यू कितनी है, यदि x की वैल्यू जीरो होएगी, ठीक है। ये वैल्यू हमें तीन दे रखी है, मतलब माइनस वन आएगी लेस देन जीरो पे, वन आएगी ग्रेटर देन जीरो पे, और जीरो पे तो जीरो वैल्यू है ही, जीरो पर हमारे पास वन वैल्यू है, ठीक है। ये तो गिवन दे ही रखी है, ठीक है। अब इसको कर देंगे सोलो, जीरो पर लेकर चलेंगे तो एट x is equal to zero पर लेकर चलेंगे तो जीरो पर लेफ्ट हैंड लिमिट क्या आ जाएगी, limit x tends to zero negative, zero negative क्या है हमारे पास, माइनस का वन, तो ये वैल्यू क्या आएगी, माइनस का वन। राइट हैंड लिमिट लेकर चलेंगे तो limit x tends to zero plus f x यानी वन है, तो कितनी आ गई, वन। तो लेफ्ट हैंड लिमिट जो है वो राइट हैंड लिमिट के इक्वल नहीं आई, तो इसका मतलब क्या है कि लिमिट लिमिट जो है x tends to zero f x does not exist, hence f x is discontinuous at x is equal to zero पे हमारे पास फंक्शन जो है।